आप सबी को मेरा अपनाम हर्बल रेमिडीजे नेचर स्टेजर में आपका अस्वागत है साथ हो आज हम सतावर की चर्चा करेंगे सतावर एक महान उस्दी वे रसायन एस्पेरागस रेसिमोसस लिलीएसी या एस्पेरागेसी फैमिली का है यह इसके अंदर मित्रो वास्थ्र अप्लिकेशन इस प्लांट की होती हैं बहुत सारी बीमारियों के निराकरण के लिए इसको हम उप्योग मिलाते हैं और आयुर्वेद की तो यह महान उस्दी है ही बाकि यूनानी सिस्टम और फीलिंग में हमोपैथी में और कई मॉडर्न मेडिसिन्स के बनाने में इसका विश्यस उप्योग किया रहा है मित्रो इसके अंदर छोटे-छोटे काटे होते हैं सावधानी से आपको इसको हैंडल करना चाहिए आप इसके डिडल सेप जो लीव्स देख रहे हैं इनका आप इकठा कर लीजिए और घीमे भून कर इसका आप सेवन कीजिए विट्मिन्स की शरीर के अंदर जो कम होती है उसको पूरा करने का यह कारे करते हैं साथी इनहीं पॉमल पत्र का आप अगर डिकॉक्षन बना कर सेवन करते हैं तो पित्त जनित बुखार को दूर करने का कारे करते हैं तो इसके पत्र आपने जाना कि कैसे हम औस्दे गुणों के लिए उपयोग मिला सकते हैं आखों की रोशने को बढ़ाने के लिए इम्मिनटी को बढ़ाने के लिए और बुखार को ठीक करने के लिए हम इसके पत्र का उपयोग कर सकते हैं साथ्यो सतावरी इसको इसलिए कहा जाता है कि ये इसकी adventitious roots आप देख रहे हैं ये इससे निकलने वाली रूट हैं कि और सो से जяदा इसके अंदर पाइ जाती हैं इसलिए इसको सतावर कहा जाता है कुछ लोगों की ऐसी मन्हत होती है कि सो से ज्यादा आयरविदिक फॉर्मलेशन में इसका उप्योग होता है इसलिए इसको सतावर कहते हैं और कुछ साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि इडवें्टिषयस रूट्सकी संख्या सव होती है करीब हंड़र होती है इसलिए इसको हम्सा दावर काते हैं वे तुरो इसके अंदर स्थार्च कंटेंट भी पाया जाता है और होजाता है और इसके ऊपर से हम इसकी कोटिंग उधार देते हैं और फिर आम कम शुखेंगे बाद ये विलकुल विलकुल लक्डी के तरह होजाता है और पर फिर इसका पावडर बना लेते हैं हाइग्रोस्कोपिक इसका पाउडर होता है उसमें मुएस्चर को लेने की च्छमता ज्यादा होती है नमी को ग्रहन करने की च्छमता ज्यादा होती है तो इसको हमें एयर टाइट कंटेनर में रखना चाहिए इसका सेवन हमें ओस्तिय गुनों के लिए सब्सक्राइब के सब्सक्राइब है इन फर्टिलिटी की समझ्षा को दूर करता है आप क्या करेंगे इसका एक अच्छा योग अस्वगंधा के साथ भी बताया गया है वाजी करन के लिए उपयोग में लाते हैं उसको मेल और सीबेल हॉर्मोन को रेगुलियेट करने का आया करता है शुकु बर्धन का करता है बल और नकार को बढ़ाने का करें इसकी ग्रीन टी बनाकर हम लोग Sagнак करते हैं इसके पावडर को आप सिवह लेजिए और बराबर मात्र में स्वगंधा मिला करभ दूद के साथ का दोद हो तो उत्तम होता है आप अगर सेवन करते हैं तो इंटी एजिंग बढ़ापे को दूर करनेär वाला आपकी को लाइस की को बढ़ने وाला और को बढ़ने वाला होता है इसका अगर सेवन करते जातेले तो शरीर के अंदर यूरिनो जनाइटल सिस्टम में अगर स्टॉन की समस्षा है, इंफ्लामेशन की समस्षा है, टूमर्स से संबंदित कुछ प्रब्लम्स हैं, तो धीरे धीरे वो भी रैमीडेट या ठीक होती हुई चली जाती हैं, वित्रो प्रोस्टेट की समस्षा है, उस अच्छी क्वालिटी का ना मिले, अच्छा दूद ना मिले, तो सहद के साथ भी आप इसका सेवन कर सकते हैं, वित्रो किड्नी स्टॉन या गौल बलेडर स्टॉन में प्रारंभी कवस्था में अच्छी गुनवत्ता इसकी होती है, और अगर साइज काफी बढ़ जाता है, तो इससे कंट्रोल फिर नहीं हो पाता है, लेकिन किड्ने स्टॉन को दुबारा बनने की जो प्रकृति होती है, उसको ये रोकता है, दुबारा नहीं बनता है, इसको आप मानसिक तनाव को दूर करने के लिए, अच्छी नींद्रा को लाने के लिए, ये सरीर के नियूरो म स्कुलर सिस्टम दोनों पर कारे करता है, मानसिक लेवल पर तनाव को दूर करने का कारे करता है, मैमोरी को बढ़ाने के लिए आप इसको उपयोग में लाते हैं, और मानसिक तनाव के कारण अगर बाल जटने की समस्चा हो गई हो, उसको भी ठीक करने का ये कारे करता है, आ फिर अच्छी फार्मेशिस आप अगर बना हुआ ले रहे हैं तो वह एडिवल भी होता है और एक महानारेंड थेल जिसके अंदर प्रिजर्वेटिव डाल देते हैं वह एडिवल नहीं होता है तो यह आपको पहले एशोर करना होगा कि यह एडिवल है कि नहीं तो इससे महान के रूप में भी आप इसका सेवन करते हैं तो हर्ट के अंदर आर्ट्रीज और उनके अंदर पाए जाने वाले कोलेस्ट्रोल को कम करने का कारे करता है इसको साइंटिफिक भासा में उसको यह कम करता है कोलेस्ट्रोल को कम करते हुए आर्ट्रीज को क्लीन रखता है और उन फर्टिलिटी की समश्या और मेंस्ट्वल फ्लो की जो समश्या है एकसेस होना या कम होना यह सब हर्मोन से जड़ू ही समश्या हैं उनके निराकरण करने के लिए उनको ठीक करने के लिए भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं बहुत ही सेफ यह प्लांट है रसाइन कहा गय हैं गमलों में आसानी से लगा सकते हैं बीज के माध्यम से हो जाता है और इनी जो आप रूट देख रहे हैं जड़ देख रहे हैं इनको भी आप अगर हार्वेस्ट करेंगे और इसको आप 3-4 महिने तक भी रखेंगे तो यह सूपती नहीं है फिर इनी से नए प्लांट की उत्पत्ति हो जाती है इनसे भी आप इसको लगा सकते हैं गमलों में लगा सकते हैं वेस्ट लेंड पर लगा सकते हैं ज्यादा इरिगेशन के आप सकता नहीं है एरिड क्रॉप है आसानी से हो जाती है और महान उसदी तो है ही बित्रों ब्लड सुगर को डेगलेट करने का भी कारे करता है, hypertension को कम करता है, तनाव को कम करता है, blood pressure को कम करता है, anti-diabetic properties भी इसकी होती है, दुख्द वर्धन के लिए इसका उपयोग किया जाता है, माताएं बेहने जो सिश्वों को दूद पलाती हैं, उनको दुख्द वर्धन के लिए सतावर दूद के साथ सेवन करना चाहिए, अच्छा कारे करता है, कमर में, ribs case में होने वाले दर्द को ठीक करता है, तो शरीर की immunity, neuromuscular system से समबंदित problems, metabolism से समबंदित disorders, urinogenital system की problem, सभी में ये अच्छा कारे करता है, महानोस्ति है, anti-aging properties हैं, अच्छा जीवन जीने के लिए इसको आप उपयोग में ये, मित्रो, लेकिन हमें थोड़ी से सावधान डखनी पड़ेगी, ज्यादा मात्रा में अगर आप इसका सेवन करते हैं, तो ये constipation काॉज करता है, इस बात का आपको विशे ध्यान लखना पड़ेगा, या फिर अगर आपकी immunity बुखार होने के बाद, suddenly कम हो गई है, तो इसका सेवन कम मात्रा में स्टार्ट करना चाहिए, ज्यादा मात्रा में एक दम लेना नहीं चाहिए, constipation ये cause करता है, तो अगर ऐसी परिष्टिती हो, तो आपको इसको एक सबते दस दिन के लिए ब्रेक जरूर देना चाहिए, और constipation जब आपका ठीक हो जाए, तो फिर स आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं, इस प्रकार से safety के साथ इस रसायन का आप उपयोग कीजिए, आपके अच्छे स्वास्ते के लिए, घरों में, गमलों में, अपनी ग्रहवाटी का में आप इसको लगा सकते हैं, जानकारी को जरूर सांधर कर लिजे, चैनल को कर लें, और हो सके तो बैल आइकन जरूर प्रेस कर लिजे, ताकि नित्य सुबह साड़े च्छे बजे आने वाली प्लांट की जानकारी आपको प्राप्त हो सके, इनी बातों के साथ कल सुबह फिर मिलेंगे, आप सभी का धन्यवान, पनाम, नमस्कार.